भारत में एक और राज्य सरकार मंदिर मार्ग पर चल रही है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन की द्रमुक सरकार ने पिछले दो साल के दौरान राज्य के लगभग चौवालीस हजार मंदिरों के पैंतालीस सौ एकड़ भूमि से कब्जा छुड़ाया है। इस जमीन की कीमत लगभग बयालीस सौ करोड़ रुपए बताई जाती है। साथ ही राज्य के ग्यारह बड़े मंदिरों में आने वाले श्रद्धालुओं को नाश्ता देना भी शुरू किया है। इन मंदिरों में पेरियापालम भवानी अम्मान मंदिर, परमेश्वरी मंदिर और अन्नामलाई मंदिर शामिल है। राज्य के इन ग्यारह मंदिरों में रोज लगभग डेढ़ लाख से ज्यादा श्रद्धालु आते हैं। DMK सरकार ने मंदिरों से संचालित लगभग तीन हजार स्कूलों में दोपहर का पोषाहार शुरू किया है। ऐसे में खुद को धार्मिक तुष्टिकरण से परे तर्कवादी बताने वाली सत्तारूढ़ द्रमुक सरकार मंदिरों से जुड़े मुद्दों पर भाजपा सहित अन्य दक्षिणपंथी पार्टियों को राज्य में पांव जमाने का कोई मौका नहीं देना चाहती। दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव में दो दशमलव छह फीसदी वोट पाने वाली भाजपा का दो हज़ार बाईस के शहरी निकाय चुनावों में वोट शेयर पाँच दशमलव इकतालीस प्रतिशत हो गया। पहली बार भाजपा के तीन सौ आठ उम्मीदवारों ने जीत हासिल की। पिछले निकाय चुनावों में भाजपा के एक सौ अठारह उम्मीदवार ही जीते थे। द्रमुक सरकार ने एक हज़ार साल पुराने मंदिरों के जीर्णोद्धार के लिए तीन सौ चालीस करोड़ रुपए का फंड रखा है। Hindu religious and charitable endowment विभाग के मंत्री शेखर बाबू ने जीर्णोद्धार प्रोजेक्ट के लिए अलग टीम बनाई है। हालाँकि कांचीपुरम मंदिर के मुख्य पुजारी नटराज शास्त्री का कहना है कि मंदिरों के कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी नहीं हुई है। दरअसल राज्य में पिछले कुछ समय से भाजपा, विपक्षी दल और कुछ अन्य हिंदुवादी संगठन मंदिरों की जमीन पर अतिक्रमण और मंदिर के स्कूलों में सुविधाओं के मुद्दे को प्रमुखता से उठा रहे हैं।